Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं besan or gud ke Laddu, जो दो से तीन इंग्रेडिएंट से बहुत ही कम समय में बन करके तैयार हो जाते हैं और जो laddu खाने के शौकीन हैं उनको ये बहुत ही पसंद आएंगे। तो सबसे पहले हम गैस चूल्हा ऑन करेंगे और एक कढ़ाई रखेंगे भारी तले की, और गैस का जो फ्लेम है वो शुरू में ही लो कर देंगे। और एक कप हमने भर के इसमें बेसन ऐड कर दिया है और इसको हम हिलाते चलाते अच्छे तरीके से भूनेंगे। लगभग चार से पाँच मिनट लग जाएंगे इसको भूनने में। तब तक हम इसको भूनेंगे जब तक कि इसमें से बहुत ही अच्छी सी भीनी भीनी सी स्वादिष्ट सी खुशबू नहीं निकलनी शुरू हो जाती। जब बेसन भुन जाएगा तो आपको खुद से ही पता चल जाएगा, क्योंकि आपके किचन में इसकी महक उठनी शुरू हो जाएगी निकलनी। तो आप देखेंगे कि आपको इसको भूनने में पाँच से छः मिनट भी लग सकते हैं या चार से पाँच मिनट। जब तक कि अच्छे से खुशबू नहीं निकलना शुरू हो जाती, बस इसको लगातार चलाते हुए भूनते रहना है। बस थोड़ी सी मेहनत भूनने में ही लगेगी, लेकिन जब आप laddu खाओगे ना बना करके तो सारी मेहनत आप भूल जाओगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि ये रेसिपी जितनी मतलब बनाने में आसान है, खाने में laddu बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होंगे। अब लगभग मुझे यहाँ पर छः मिनट हो गए हैं, छः से सात मिनट। तो मैंने इसमें एक चौथाई कप, जिस कप से भर के मैंने एक कप बेसन डाला था उसी कप से एक चौथाई कप हम यहाँ पर सूजी डाल रहे हैं। और सूजी को भी हमें इसके साथ अभी दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेना है। बेसन में ना एक कच्चापन सा होता है, तो उसको हमको ना भूनने के बाद उसको निकालना है, इसलिए उसको टोटल मिला के आठ से दस मिनट आपको भूनने में लग जाएंगे। ना ही आपको घी डालना है, ना ही आपको कुछ और चीज़ ऐड करनी है, बस सूखी कढ़ाई में ऐसे ही आपको इसको अच्छे से लो फ्लेम पर भूनते जाना है। तो साथ में हमारी जो सूजी है वो भी भून जाएगी। अब इसको देखिए, थोड़ी देर में आप देखेंगे इसका कलर ना चेंज हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, बढ़िया तरीके से हमारा बेसन और सूजी दोनों ही चीज़ें अच्छे तरीके से भुन चुकी हैं, इनका कलर भी चेंज हो गया है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स में, और ज़रूर से अपने किचन में उसको ट्राई करें और साथ में नोटिफिकेशन बेल भी दबाएं। अब देखिए, मैंने यहाँ पर बहुत ही थोड़ा सा एक चम्मच मैंने देसी घी यहाँ पे ऐड किया है और आधा चम्मच अभी मैं और ऐड कर रही हूँ। टोटल मिला के छोटे चम्मच से आप दो चम्मच दो चम्मच भी मान सकते हैं। तो डेढ़ से दो चम्मच मैंने इसमें घी ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो देखिए इस तरह से दबाते हुए, क्योंकि सर्दियों का मौसम है, घी जमा हुआ है। अब वैसे अच्छा रहेगा कि आप घी को मेल्ट करके डाल लें, तो उससे क्या है ना, फटाफट ये मिक्स हो जाएगा। लेकिन मैंने क्या किया, यहाँ पे ऐसे ही जमा हुआ चम्मच से निकाल करके डाल दिया। तो मेरे को यहाँ पे इसको मिक्स करने में एक से दो मिनट लग गए थे।
अब देखिए यहाँ पर घी भी जो है वो सूजी और बेसन में अच्छे तरीके से हमारे बेसन में मिक्स हो चुका है। इसका कलर आप देख सकते हैं पूरे तरीके से चेंज हो गया है। अभी हम इसमें क्या करेंगे, गुड़ से हम इसको बना रहे हैं तो जो हमने दो छोटे-छोटे बॉल्स जैसे गुड़ की ली थी तो उनको हमने फोड़ लिया है, यानी कि छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। अब उसको भी हम इसमें डाल के गैस की फ्लेम को लो रखते हुए ही मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगे कि आपका बेसन नीचे से थोड़ा सा भी लग रहा है तो तुरंत गैस की फ्लेम बंद कर दें, तब इसको मिक्स कर लें। इसको मिक्स करने में भी आपको दो से तीन मिनट लग जाएंगे। टोटल मिला के आपको पंद्रह से बीस मिनट लग जाएंगे इस रेसिपी को, इन लड्डुओं को तैयार करने में। लेकिन सच में बहुत ही स्वादिष्ट, ऑर्गेनिक और बढ़िया ये लड्डू बन करके तैयार होंगे। देखिए गुड़ भी इसमें लगभग मिल चुका है, तो अभी अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे काजू और बादाम और छः सात पिस्ते कट करके ऐड कर दिए हैं। अब इनको भी अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब मिक्स करने के बाद एक चम्मच घी हम इसमें और ऐड कर देंगे, क्योंकि लड्डू की जो ओ, मतलब उसको हम बांधेंगे तो वो अच्छे से बन जाना चाहिए, इसलिए हम इसको एक चम्मच घी और डाल करके अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद देखिए ये अभी भी काफ़ी भुरभुरा सा दिख रहा है, यानी कि बिखर के बिखर रहा है, ये जो अभी जुड़ नहीं रहा है, तो इस कंडीशन पे लड्डू नहीं बनेंगे। तो अगर आपके यहाँ पर दूध है तो आप इसमें दो से तीन चम्मच दूध भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास दूध नहीं है तो आप दो तीन चम्मच इसमें पानी ऐड कर दीजिए, क्योंकि बेसन सूजी दोनों ही पानी को बहुत ही जल्दी ऑब्जॉर्व कर लेते हैं और तुरंत से ही सिमट जाएगा आपका जो मिश्रण है, फटाफट से लड्डू बनाने के फॉर्म में आ जाएगा और आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी, ना ही आपकी कढ़ाई में चिपकेंगे। और फटाफट मिक्स कर दीजिए। ये देखिए कितना बढ़िया लड्डू बनाने के लिए आपका जो मिश्रण है वो तैयार हो चुका है। और कलर देखिए आप, गुड़ की वजह से इसका कितना प्यारा आ, मतलब ब्राउन जैसा, रेड जैसा कलर हो गया है। और खाने में, हेल्थ में बहुत ही बढ़िया है ये, आपकी हेल्थ को अच्छा रखेंगे सर्दियों के मौसम में और बहुत ही फटाफट बन करके तैयार हो जाते हैं फ्रेंड्स। रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो देखिए कितनी फटाफट से मैं एक हाथ से लड्डू बनाकर यहाँ रख रही रख रही हूँ यहाँ पर। और देखिए यहाँ पर सारे लड्डू मैंने बना करके रेडी कर लिए हैं। कितने बढ़िया, आप एक दिन में दो से तीन लड्डू यहाँ पर खा सकते हैं। इससे ज़्यादा तो नहीं खाइएगा क्योंकि इसमें गुड़ है, लेकिन दो से तीन लड्डू आप खाइए, आपके स्वास्थ्य के लिए, हेल्थ के लिए बहुत ही ज़बरदस्त रहेंगे। और बनाने में तो बेहद ही आसान है, कोई अगर पहली बार में भी बनाना चाहे तो इसको बहुत अच्छे से आराम से बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ मैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching.